भारत ने बांगलादेश के खिलाफ चौथे दिन जीत लिया, दूसरा टेस्ट मुकाबला बांगलादेश की टीम को कुट्ता बना दिया दोस्तों, हारने के बाद बांगलादेशी मैदान पर ही लाइव मैच में रोते हुए नजर आए आप भी देखना चाहते हो, भारत ने चौथे दिन कैसे जीता, दूसरा टेस्ट तो इस वीडियो को एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बैल आइकॉन दबाना बिल्कुल ना भूले दोस्तों बांगलादेश के खिलाफ भारत ने पहला टेस्ट मुकाबला 280 रनों के अंतर से जीता, उसके बाद दूसरा टेस्ट कानपुर के ग्रीन पार्क मैदान पर शुरू हुआ, जिसकी पहली पारी में बांगलादेश की टीम पहले दिन 107 रन बना पाती है फिर दोस्तों आने वाले दो दिन तक बारिश के कारण मैच नहीं हो पाता है, फिर चौथे दिन दोबारा से मैच शुरू हुआ इस लक्ष का पीछा करते हुए भारतिय टीम ने टेस्ट को T20 बना दिया और 34 दशमलव चार ओवर में 285 रन बनाये भारत की ओर से जायसवाल ने सबसे ज्यादा 72 रन की पारी खेली है लोकेश राहुल ने अंत में आकर 68 रन लगाएं और भारत ने 92 रन की लीड बना दिया बांगलादेश की टीम दूसरी पारी में बल्ले बाजी करने के लिए मैदान पर आई मगर बांगलादेश ने महज 26 रन पर अपने दो विकेट गवा दिये और लगभग भारतिय टीम अब इस मुकाबले को जीत चुकी है दोस्तों आपका मानना क्या है? क्या दूसरे टेस्ट मुकाबले को कौन जीतेगा? कमेंट बॉक्स में लिखना बिलकुल ना भूले